जब Jhanak अनिरुद्ध के चरणों में खुद को समर्पित कर देती है तो अब यहाँ से वो खुद को चेंज कर देता है। और जब अर्ची उसके रिंग को दिख करके उसे उतारने के लिए बोल देती है तो ये साफ उसके सामने कन्फेस कर देता है कि Jhanak को अगर तुम उसकी जिंदगी से निकाल भी चुकी हो, अगर तुम रिंग को उतरवा भी देती हो तो उसके मन से कैसे उतारोगी। प्रॉब्लम्स इस कदर बढ़ जाती है ना, बात झगड़े पे जाती है और फिर शादी के बीच मतभेद ये सच में कॉम्प्लिकेटेड बन जाती है गुरु लोग। क्योंकि जब Jhanak इसके कमरे में होती है और ये उससे रोकना चाहता है कि Jhanak वापस ना जाए, लेकिन फिर भी Jhanak सिर्फ इस बात का हवाला देकर के जाना चाहती है कि आपने जो इसका हक था वो किसी और को दे दिया और अब आप ये चाहते हैं कि ये आपके भरोसे रुके, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। और कहीं ना कहीं वो सही सोचती है, अगर वो उसके प्यार को एक्सेप्ट कर भी लेती है, ये भी एक्सेप्ट कर लेता है, फिर भी इसके पास में इतनी हिम्मत नहीं है कि ये सभी फैमिली वालों के सामने सपोर्ट कर सके और बता सके कि हाँ Jhanak से मैं प्यार करता हूँ, तो फिर Jhanak की वैसे भी बदनामी होगी। ये उसको गले लगाना चाहती है, लेकिन सच में ये गले लगाने वाला सपना उसका पूरा नहीं होता। बट सच में जब उसके पैरों में होती है तो बहुत रोती है, लेकिन अनिरुद्ध जब इस चीज को देखता है ना तो वो पूरी तरीके से टूट जाता है। वो समझ जाता है कि अब बातें सच में बढ़ाना बिल्कुल बकवास कही जाएगी, तो मुझे कुछ कड़े एक्शन लेने होंगे। लेकिन अब वो उसको बोल देता है कि Jhanak तुम बेरहम तो हो, लेकिन यहाँ से जो तुम मेरा दिल तोड़ करके जा रही हो ना, इसका सजा भगवान तुम्हें देगा। ये चीजें बोलने के बाद में ना वो अपने हाथों में भी चोट लगवा लेता है, क्योंकि कहीं ना कहीं Jhanak भी जस्ट इसके बाद ही कुछ बोल देती है ऐसी बात है जो सच में कॉम्प्लिकेटेड होती है उसके लिए कि अगर तुम मेरे ऊपर उंगली उठा रहे हो तो तुम ये भी तो सोचो कि तुम खुद ही प्री वेडिंग हनीमून सूट के लिए तुम बाहर जा रहे हो अर्शी दीदी के साथ में। हालांकि यहाँ से जब वो अपने कमरे में जाती है तो वो भी बहुत रोती है। वो ये समझ नहीं पाती कि जब मुझे खुद यहाँ से जाना था, मैं खुद जीत कर रही थी और जब अब जाने की बारी आ रही है तो मुझे तकलीफ क्यों हो रही है। बहुत रोती है कि मैं भी सर जी के बगैर कैसे जीऊंगी मुझे खुद भी नहीं पता है, ये शायद अपनी जिंदगी को खत्म कर लेगी। ऐसी बातें सोच सोच करके ये बहुत परेशान भी हो रही होती है। अनिरुद्ध भी बहुत रोता है, लेकिन सुबह होते ही सब कुछ बदल जाता है। Jhanak यहाँ से जब निकल रही होती है तो कुछ लोग उसकी मजाक बनाते हैं तो कुछ लोग उसका सपोर्ट भी करते हैं, लेकिन सच में यहाँ जाने से पहले वो सबको मुंह तोड़ जवाब भी देती है। बिपाशा को समझा देती है कि इतने पैसे हैं, इतने पावर है, एक गरीब लड़की से आपको डर लगता है, सोचिए जरा कि आपकी औकात कितनी है। खैर तनुजा को भी धोती है, लेकिन हप्पू भी उसको रोकने के लिए बहुत कोशिश करते हैं, बट फिर भी जाना जरूरी है। तो अनिरुद्ध अब यहाँ पे आकर के उसका सपोर्ट करता है, तो बताता है कि देखो Jhanak कहीं नहीं जा रही है, वो बस अपने घर जा रही है, क्योंकि जरूरत है उसको, वो वापस जरूर आएगी, वो भले ही यहाँ ना आए लेकिन इस शहर में कहीं और, लेकिन आएगी तो आएगी। खैर ये तो यहाँ निकल जाते हैं, सच में तकलीफें बहुत होती है, लेकिन गुरु लोग इसके साथ में एपिसोड की एंड नहीं करते जाते हैं। लेकिन पोस्ट का सीन मजेदार, लेकिन जब इसको ले जाकर के ये ट्रेन स्टेशन पे छोड़ देता है, लेकिन घर आने के बाद यहाँ पे अर्ची आ जाती है और सब सबके सामने अच्छा खुश होने का दिखावा कर रहा होता है। तब तक इसकी अंगूठी को वो देख लेती है और अब ये पता चलता है कि जब ये गई थी घर से तब तो इसके हाथ में नहीं था और सेम अंगूठी अर्ची को Jhanak ने भी दिया था, यानी कि ये Jhanak का ही दिया हुआ रिंग है। और अब भी बहुत तमाशा खड़ी करने की कोशिश करती है, लेकिन यह साफ बोल देता है कि वो इस रिंग को नहीं उतारने वाला, और अगर तुम अर्ची ये चाहती हो कि शादी तुम इस रिंग को उतारने के बाद करोगे मुझसे तो ठीक है, ये रिंग मैं उतार दूंगा, लेकिन एक बात बताओ कि Jhanak को मेरे मन से कैसे निकालोगे? तुम उससे तो मेरी जिंदगी से निकाल चुके हो, आप लोगों ने उसे मुझसे दूर कर दिया। अभी बहुत गुस्सा घर वालों पे भी होता है, आप लोगों ने उसे इतना टॉर्चर किया कि अब वो यहाँ रहना नहीं चाहती, वो यहाँ कभी लौट करके भी नहीं आएगी, बहुत गुस्सा होता है। और फिर हाल इसका ऐसा मजेदार होना, लेकिन उससे पहले तो भाई को फिर से बचाने के लिए जाना ही होगा।
में ये मज़ेदार
अब देखते लोग कि वहाँ पे क्या तमाशा होने वाला है, लेकिन गुरु लोग कुछ भी कहो बवाल तो होने ही वाला है।
दमदार
खिलाड़ी वाला कि जब चला जाता है प्यार तो फिर दाढ़ी मोच बढ़ा करके फिर वो कबीर सिंह वाली फीलिंग सच में ये मजेदार होना, लेकिन उससे पहले तो भाई को फिर से बचाने के लिए जाना ही होगा। अब देखते लोग कि वहां पे क्या तमाशा होने वाला है, लेकिन गुरु लोग कुछ भी कहो बवाल तो होने ही वाला है।